पर मनुस्य का जीवन उतार और चरहाव से भरा रहता है किसी को कभी सुख मिलता है तो कभी दुख कहते हैं ना बदलना तो प्रकति का नियम होता है ठीक उसी तरह ग्रहों की दिसा भी निरंतर बदलते जाती है जिसके कारण हमारे जीवन में कई तरह की उतार चुड़ाव देखने को मिलते हैं वही मनुस्य को अपने जीवन काल में बहुत सी परिस्तितियों से गुजरना पड़ता है लेकिन क्रहों का परभाव कभी सुब होता है तो कभी असुब होता है वही जब बैक्ति के जीवन में दुख आता है तो वह उस दुख से निराश हो जाता है वह दिन भर के ही सोचता है कि इस परिशानी से किस तरह निजात पाया जाए लेकिन अब आपके दुखों का होगा अंद जिहां जून का महीना आपके लिए आपार खुश्यां लेकर आ रहा है साथ ही दुखों का अंद करीगा जानते उन दो राशों के बारे में जिनकी ताइफ में दुखों का होने वाला है अंद बात करते हैं पहली राशी यानि करक राशी की करक राशी वाले लोगों को जूर में बहुत सारी खुशियां मिलने वाली है और आपको मैनल से कहीं जादा फल की प्राप्ति होगी ताती धन लाब हो सकता है इतके लावा आपका आने वाला समय बहुत ही अच्छा रहने वाला है आपको पारिवारिक समस्याओं से छुटकारा मिलने का योग बन रहा है वहीं आपका दामपत्ते जीवन सुख में पना रहेगा और आपके घर पडिवार में खुशी का वातवारण रहेगा वहीं आपका भाग्योदे भी हो सकता है जिसकी वज़े से आपको अपने कारे छेतर में आपार सफलता मिलेगी अब बात करें दूशी रासी यानि कुम्राशी के कुम्राशी लोगों के जीवन में जून से खुश्यों की बहुचार आने वाली है साथ एकिसमत इनके साथ देगी और आपके जीवन में कभी किसी परकार की कोई भी परिशानी या बाधा नहीं आएगी आपके जीवन के सभी परिशानियों का अंत इसी महीने हो जाएगा और आने वला समय आपके लिए खुशियां लेकर आएगा वहीं ब्यपार योगों के ब्यपार में भारी दनलाब होने का योग बन रहा है साथी सारी दुख आसानी से दूर होंगे और परिवार में खुशी का माहूल बना रहीगा